आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, this is our question. Find the number which must be subtracted from 2509 to make it a perfect square. Let's do it. Question में हमें कहा है कि हमें ऐसा नंबर फाइंड करना है कि हम उसे 2509 में से लेस करें और जो नंबर आए उसका परफेक्ट स्क्वायर बने। अब हम पहले 2509 का स्क्वायर निकालेंगे। 2509 का स्क्वायर रूट निकालना है हमें। हम यहाँ डिवीज़न मेथड यूज़ करेंगे। बाय डिवीज़न मेथड 2509 का निकालना है हमने। इसमें हम हमेशा नंबर्स को पेयर्स में लिखते हैं। यहाँ हमने पेयर्स बना लिए 2509 का। अब ये 5 5 द 25 कट हो जाएगा। 5 प्लस फाइव टेन, यहाँ आ गया ज़ीरो और यहाँ से हमने ले लिया ज़ीरो नाइन। अब हम देख रहे हैं कि हम ऐसा कोई भी नंबर ऐड करेंगे और उसे मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो ज़ीरो नाइन नहीं कटेगा। दैट मीन्स कि नाइन ऐसा नंबर है जिसे हम 2509 में से लेस करेंगे। 2509 में से हम 9 को लेस करेंगे तो यहाँ आ जाएगा 2500। अब हम देखेंगे क्या 2500 का परफेक्ट स्क्वायर बनता है। 2500 का परफेक्ट स्क्वायर बनता है 5 5 द 25, यहाँ आ गया 0। दैट मीन्स ये बन गया 50। 50 का परफेक्ट स्क्वायर क्या हो गया, 50 इंटू फिफ्टी ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। ठीक है, स्क्वायर क्या बन जाएगा 2500। तो मीन्स 9 हमारा ऐसा नंबर था जिसे हमने 2509 में से लेस किया और यहाँ आ गया 2500 और इसका एक परफेक्ट स्क्वायर बन रहा है। Thank you so much.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।